येस, बैंक के शेर ने काफी अच्छा उच्छाल दिखाया है लोगर लेवल से क्या यहाँ पर थोड़ा प्रॉफिट बुक करना चाहिए कि आब ये कंसॉलिडेशन करके टेक्निकली एक ब्रेकाउट के लिए तयार हो रहा है हमारी क्या होगी रिक्मेंडेशन? इस वीडियो में बात की जाएगी शुरुआत करते हैं, देखिए अगर किसी को रेंटल इंकम 53 लाग पर मंत की हो तो क्या कहना? यहाँ पर येस, बैंक ने एग्रिमेंट साइन कर लिया है जिसके लिए yearly उनको 6 करोड रुपे का बगैर कुछ किये प्रॉफिट मिलेगा यहाँ पर 44,000 स्क्वाइर फिट का रोमल टेक पार्क जिसको आर्टेक पार्क के नाम से भी जाना जाता है गोरे गाओं मुंबई में यहाँ पर monthly rent of 53,000,000 leased space from Romal Real Estate Private Limited तो यह इनके लिए इस तरह से monthly rent about it has been leased from the Romal Estate Private Limited जो इनको 6 करोड रुपे yearly पढ़ रहा है अच्छी बात है rating upgrade हो रहा है A- की rating दिए है इनको BBB plus की rating से और ये एक अच्छा माना जाएगा जहाँ पर outlook जो है इनका stable बना दिया गया है infrastructure bond के अगर बात करें तो upgrade to INDA- और stable from INDBBB stable से तो ये एक positive है और basically tire bond जो है वो BBB plus को upgrade कर दिये है compare to BBB minus के तो ये काफी अच्छा jump हुआ है इनके bond ratings में साथ साथ में yes bank ने दो board member को reclassified कर दिया है as nominated directors तो यहाँ पर recommendation from SBI और इसके चलते हुए EGM में ये resolution approved किया गया था जिसमें कुमार एं तिवारी जी nominated director हो गए है अब यहाँ पर इनकी stake सेल भी confirm हो गई है कारले और Advent दोनों ने यहाँ पर निवेश करेंगे 8,900 करोड रुपे का approximately 10% का stake मिलेगा इनको और board में इसको approval दे दिया है ये भी positive ख़वर माने जाएगी इस stock में सेभी की नहीं guideline आई है in terms of bond rating देखे पहले आपको पता होगा 81 bond जो yes bank का था उसको nil कर दिया था इन्होंने March 2020 में और इसके चलते हुए यहाँ पर huge loss रहा काफी investors को तो in fact निपोन इंडिया mutual fund यहाँ पर जो invested यहाँ पर उनको भी काफी तकड़ा सेभी स्केनर रहा था 2500 करोड का investment का घोटाली की बार चल रही थी तो यह अब write-off किया गया था 8,000 करोड का इसलिए सेभी ने यहाँ पर बताया है कि आपके सारे bond की rating को हम verify करेंगे इसका impact हमारे हैसाब से जो face value है इसकी 2 रुपे और book value जो है 13 रुपे के आसपास है यह 13 रुपे का बहुत strong support रहेगा इस stock के लिए अगर US market को देखा जाए तो US market ने कल जरेम पावल जी की speech के बाद काफी तकड़ी गिरावट दिखाई है जिसमें SGX Nifty भी almost डेड़ परतिशत गिर के कारोबार कर रहा है अगर Dow Jones की बात करें तो कल एक पिछले दो महिने की सबसे बड़ी red candle बनी है volume के साथ बड़ा है और ये फिर से 32,000 के आसपास पहुँच गया है यहाँ पर ये SGX यहाँ पर अगर हम Dow Jones Industrial Average की बात करें तो संधीप सबरवाल जी के कहना के मताबिक और इनका recommendation क्या है कि downside risk बहुत कम है upside reward काफी जादा है अगर आपका 2-3 साल का horizon है प्रशांद कुमार जी की जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है इन्होंने चोहुमुकी विकास किया है yes bank का और आगे भी इनके नित्रत्व में ये bank आगे नई नई चरम सी माओ तक पहुँचेगा येस bank क्यों गिर रहा था उसके बाद अब ये technically overboard zone में होने की वज़े से वहाँ पर गिर रहा था आई ये ज़रा चलकर इसका technical view देखते है cash surplus है इनके पास में fixed deposit नहीं कर रहे है they want to increase their revenue और इसलिए ये buying spring पर जा रहे है smaller entity micro finance segment में इन्होंने बताया है प्रशान्त कुमार जी ने की ये bank announce किया है around 1.1 billion equity capital from private equity like advent and carlet ARK का update 48,000 करोर रुपे अब इनका base बन चुका है जो इनके लिए एक अच्छी ख़बर है JC flower asset reconstruction company ने इनको यहाँ पर bid किया है और ये अगर इस से उपर कोई देता है तो ये asset उनको transfer कर दिया आएंगे हमारे साब से healthy correction was needed और ये हुआ यहाँ पर 20% का गिरावट आई अब देखिए 13-14 के आसपास ये base बन चुका है mutual fund का खूब support है 14-14 के आसपास अगर कोई चाहे तो mutual fund की तरह से इसको 14 रुपे के आसपास काफी अची तरह से खरीद सकता है यहाँ पर अभी 16 रुपे के आसपास भाव चल रहा है जो इसके लिए इसको positive development ले रहा है हमारे साब से support इसका positive रहेगा अगर SGX निफ्री देखें तो 17,444 के आसपास है यह करीब करीब 200 point का गिरावट आ रही है तो कल market में इस वज़य से मंड़े के दिन market में थोड़ा negative view रहेगा और yes bank का share भी थोड़ा pressure में रहेगा इस बात को समझेगा गिरावट खरीदने का opportunity रहेगी morning के first half में अगर cash flow देखा जाए तो देखे मार्च 2021 में operation activities से इनके पास में minus 21,000 करोड का cash flow था फिर 24,000 करोड negative फिर 57,000 करोड बड उसके बाद मार्च में 2021 में जब से प्रशांद कुमार जी ने बागदोर समाली है 50,000 करोड का positive cash flow उसके बाद 23,000 करोड का positive cash flow अगर net clash flow देखा जाए मार्च 2018 में 5,000 करोड का था including the investment opportunities और यहाँ पर 2,000 करोड फिर उसके बाद में 2020 में इनको 18,000 करोड का negative cash flow था इसके बाद 20,000 करोड का positive और अब 17,000 करोड का positive cash flow तो अब यह cash काओ बन चुका है Yes Bank काफी अच्छा result रहेगा इसका अगर आप चाहें तो अपने portfolio में इसको जरूर निवेश करके रखेगा टेक्निकली अगर देखा जाए तो देखें यहाँ पर Yes Bank ने गिरावट दिखाई है 16 रुपे 17 पैसे 16 रुपे 20 पैसे क्या सपास और कल भी यह एक positive bias की तरह से trade करेगा जितनी भी गिरावट आएगी हमारे इसाब से 15.50 पैसे का एक main support रहेगा जो उसके लिए एक अच्छा activity रहेगा अगर आप flag and pole pattern को समगते हैं तो देखे यह एक clear cut flag and pole pattern बन रहा है इस stock में यहाँ पर देखेंगे तो यह एक काफी अच्छा breakout के लिए तेयार है हमारे इसाब से जिसका output उपर की तरफ को रहेगा और यह फिर से 21-22 रुपे तक जाने की कोशिश करेगा बुलिंजर बैंड की direction उपर हो गई है और bandwidth देखे यहाँ पर हमने खरीदने के लिए तरफ को चलता है तो Yes Bank का भी रुजहान नीची के तरफ को रहेगा सूपर देखा जाए 14 औरपे 65 पैसे का strong support है RSI 61 के आसपास है जो कि एक slightly positive zone दिखलाता है MacDee ने इंटरस्टिंग लिए पिछले तीन दोन से sell signal जिनरेट किया हुआ है तो यह देखना होगा चुड़े और effective विडियन तो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है और अगर हमारे साथ training करनी है mail drop करेंगे